आज मैं राखी स्पेशल बूंदी की लड्डू की recipe लेके आई हूँ और वो भी एकदम दानेदार और इसे बनाना भी बहुत आसान है, कोई कठिन नहीं है। तो मेरे तरीके से आप ज़रूर बनाइए। तो आइए बनाते हैं हम लड्डू।
जय जोहार संगवारी हो। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nanda Vaishnav, अपने यूट्यूब चैनल Nanda ki cg bastar recipes में आप लोग का स्वागत करती हूं। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। बस इतना ही करना है।
तो लड्डू मैं बेसन से ही बना रही हूँ, तो इसीलिए यहाँ बेसन ले ली हूँ और छान के ली हूँ इसे। आधी कटोरी जितना है नॉर्मल कटोरी में। और यहाँ पर देखिए बड़े बर्तन में हम इसे खाली कर देंगे ताकि इसमें घोल बनाने में हमें आसानी हो जाए। तो यहाँ देखिए एक गिलास पानी में आधा पानी मैं डाल रही हूँ। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और छान के ही लीजिएगा, तब अच्छा बनता है बूंदी। और यहाँ पर देखिए गुठली वगैरह बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, नहीं तो हमारा जो बूंदी है अच्छा नहीं बन पाएगा। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर रही हूँ मैं यहाँ पर। तो लगातार मिक्स करेंगे और थोड़ा पानी और डाल रही हूँ, एकदम थोड़ा सा ही डाली हूँ। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एक गिलास पानी में मैं आधा पानी उसमें बच गया है उतना ही यूज़ करी हूँ। तो यहाँ पर हमको लगातार मिक्स करते रहना है और इसका घोल गाढ़ा बिल्कुल नहीं रहता है, एकदम पतला रहता है। तो देखिए ये बिल्कुल तैयार है, इसे कर देते हैं एक साइड पे। और यहाँ पर हम कढ़ाई में चाशनी बना लेंगे। तो यहाँ डेढ़ कटोरी जितना मैं शक्कर डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पर एक कटोरी जितना पानी डाल रही हूँ मैं। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि दो कटोरी चीनी डालेंगे तो एक कटोरी ही पानी डालना है हमको, ज़्यादा नहीं डालना है। और यहाँ पर मैं फूड कलर डाल रही हूँ, ये जो येलो कलर आता है ना वो वाला है और ये रेड कलर है। तो इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है लड्डू में, तो इसीलिए मैं दोनों ही यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो एक, एक ही कलर यूज़ कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये डालने से बहुत अच्छा कलर आ जाता है लड्डुओं में। तो देखिए इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और चाशनी को लगातार चलाते हुए से देखिए इसे गाढ़ा कर लेंगे। एकदम चाशनी नहीं बनाना है एक दो तार का, बस थोड़ा चिपचिपा सा करना है। तो यहाँ पर देखिए ये तैयार हो रहा है। तो यहाँ पर हम लगातार ऐसे मतलब झारा चलाते हुए से चाशनी को पका लेंगे। और अभी चेक कर लेती हूँ मैं कि ये चिपचिपा सा हुआ है कि नहीं। तो ये थोड़ा मेरे को चिपचिपा सा लग रहा है, तो बस अब मैं गैस को बंद कर लूँगी और इसे एक साइड कर दूँगी। यहाँ पर हमारा बेसन का घोल भी बिल्कुल तैयार है। तो आइए बूंदी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में घी डाल के मेल्ट कर लिया था और वो अच्छा खासा गर्म भी हो चुका है, क्योंकि अच्छा गरम गरम घी में ही हमको डालना है। तो ऐसे देखिए झारा को नीचे रखना है और घोल को हमको डाल के ऐसे हिलाना है ताकि अच्छे से सभी तरफ छोटा-छोटा गोल-गोल बूंदी बन के तैयार हो जाए। एक ही जगह पे रखेंगे तो चिपका चिपका सा बनेगा, अच्छा नहीं बनेगा। तो ऐसे बराबर हिलाते रहना है। तो देखिए इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए बिल्कुल ये तैयार हो चुका है। अब मैं थाली में निकाल रही हूँ। तो बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाती है। इसे बनाना बहुत सरल है, तो आप मेरे तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा।
तो इसे मैं निकाल देती हूँ और जो तेल में बच जाता है ना छोटा छोटा बूंदी का टुकड़ा, उसे सबको निकाल लेना है, ना तो तेल पूरा जलने लगता है। तो जैसे मैं निकाल रही हूँ तो बिल्कुल भी टुकड़ा इसमें नहीं बचाना है, नहीं तो तेल पूरा जला जला सा हो जाता है और जो सेकंड बैच और डालेंगे वो अच्छा नहीं दिखेगा, टेस्ट भी अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पर एक बार और बना कर दिखा रही हूँ मैं आप लोगों को। तो देखिए झारा मैं थोड़ा बड़ा ली हूँ, तो आपके पास जो भी झारा है आप उसमें बना सकते हो। तो लेकिन लगातार ऐसे हिलाते हुए से ही बनाना है। तो देखिए बिल्कुल अच्छा बन रहा है हमारा ये बूंदी। तो ऐसे आप लोग भी बनाकर ट्राई कर सकते हो। राखी में क्या गणेश चतुर्थी में भी बना सकते हो, कोई भी त्यौहार में बना सकते हो या ऐसे भी कभी भी बना करके खा सकते हो। और भी लड्डुओं की रेसिपी मेरे चैनल पे है, कच्चे नारियल की लड्डू, खोपरा की लड्डू और भी मिठाई रेसिपी मेरे चैनल पे है। आपको पसंद आएगी, मेरे चैनल पे एक बार आकर के ज़रूर देखिएगा। तो देखिए मैं सारे बूंदियों को निकाल ले रही हूँ। तो देखिए कितना परफेक्ट बना है मेरा बूंदी। तो यहाँ पर देखिए सारे को मैंने बनाकर तैयार कर लिया है इस तरीके से। तो बूंदी बिल्कुल रेडी है। अब हम अब इसे चाशनी में डालेंगे और लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए चाशनी को फिर से मैं गैस में चढ़ा दी हूँ गर्म होने के लिए और यहाँ पर मैं बूंदियों को डाल रही हूँ ताकि चाशनी अंदर तक पी जाए बूंदी और अच्छा रसीला बने। जैसे हम मार्केट से लाते हैं तो वो रहता है ना एकदम रसीला, वैसे ही बन के तैयार होगा। तो इसे हम थोड़ी देर दो तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि अच्छे से जो चाशनी है बूंदी में भर जाए, अच्छे से रसीला हो जाए। तो यहाँ पर हमको बूंदियों को एकदम नरम करना है, इसीलिए फिर से चढ़ा करके मैं इसे मतलब पका रही हूँ, मतलब नरम कर रही हूँ। तो इसे नरम ही करने के लिए मैं इसमें डाली हूँ, ठंडा वाले में नरम नहीं होता जल्दी, इसीलिए। तो ये देखिए थोड़ी देर में ही ये अच्छा खासा नरम हो चुका है। अब हमारा जो बूंदी है बिल्कुल तैयार है लड्डू बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैं एक से दो चम्मच जितना घी डाल रही हूँ ताकि ये लंबे समय तक नरम रहे, नहीं तो हार्ड हो जाता है, इसीलिए यहाँ पर घी डाल रही हूँ मैं। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी भी ये बूंदी जो है ना गर्म ही है, एकदम ठंडा नहीं हुआ है, तो हल्का गर्म में ही हमको बनाना है। तो यहाँ पर मैं पम्पकिन सीड्स डाल रही हूँ। आप चाहे तो काजू को भी छोटा-छोटा काट कर डाल सकते हो या किशमिश भी डाल सकते हो, जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास है उसे आप डाल सकते हो। तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे और बढ़िया से हम लड्डू बना लेंगे। तो यहाँ पर मिक्स कर रही हूँ मैं और ये लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। आप मेरे तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए जितना बड़ा भी हमको लड्डू चाहिए उस हिसाब से हम ले लेंगे और हाथों में बढ़िया से दबा दबा कर लड्डू तैयार कर लेंगे। तो देखिए कलर भी कितना अच्छा आया है, है ना। तो ये लड्डू बहुत अच्छा लगता है। इस तरीके से देखिए गोल गोल बन रहा है और बहुत ही परफेक्ट लड्डू बन करके तैयार हुआ था मेरा। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना।
तो आइए एक और बनाकर दिखाती हूँ मैं। और एकदम दानेदार जैसे हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं ना, वैसे ही बना था, बिल्कुल परफेक्ट दानेदार। तो बेसन से भी बहुत टेस्टी लड्डू बनके तैयार हो जाती है। बेसन के लड्डू की recipe पहले भी मेरे चैनल पे है, आप उसे भी देख सकते हो। तो देखिए इस तरीके से बढ़िया से बनके तैयार हो रहा है मेरा लड्डू। तो ये बिल्कुल बनके तैयार है, देखिए कितना अच्छा परफेक्ट लड्डू बनके तैयार हुआ है। तो आप गणेश चतुर्थी पे ये लड्डू ज़रूर बनाइए या राखी पे बनाइए या कोई भी फेस्टिवल पे बनाइए, क्योंकि लड्डू सदाबहार है, सबको हमेशा पसंद आती है। तो आपको कैसी लगी कमेंट में बताइएगा और यदि वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए और ऑल को सिलेक्ट कीजिएगा ताकि आने वाली अगली नई वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले पहुंच सके। और ज़्यादा ही अच्छी लगी हो तो शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सके। तो जल्द मिलती हूँ एक टेस्टी सी recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।